नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो आज हम डिस्कस करेंगे Infosys कब कब आपको डिविडेंड देता है और बोनस किस किस साल में Infosys ने दिया है, तो क्या इस साल भी बोनस दे सकता है Infosys. तो सबसे पहले हम डिविडेंड पे जाते हैं। तो सन 2018 में डिविडेंड जो दिया था Infosys में, हम लास्ट थ्री ईयर का डिस्कस कर लेते हैं सबसे पहले। तो वो दिया था जून में दिया था तीस रुपये पचास पैसे और अक्टूबर में दिया था सात रुपये, तो टोटल दिया था सैंतीस पॉइंट पाँच। तो काफी अच्छा डिविडेंड दिया था 2017 में। पर इसके बाद उन्होंने जो डिविडेंड है वो कम ही किया है। 2019 में जो डिविडेंड दिया था उन्होंने जनवरी में चार रुपये, जो कि पहली बार दिया था जनवरी में। वैसे वो जून और अक्टूबर के राउंड ही देते हैं, मई जून या फिर अक्टूबर में। जनवरी में पहली बार दिया था। तो जो टोटल 2019 में दिया उन्होंने कितना दिया था, साढ़े बाईस रुपये डिविडेंड जो दिया था टोटल। तो वो 2018 से कम था पहले इससे डिविडेंड, बट पहली बार जनवरी में डिविडेंड दिया था। ये एक नई चीज थी Infosys के इतिहास में कि उन्होंने 2019 में जो जनवरी में दिया था। अब हम 2020 का डिस्कस कर लेते हैं। जो 2020 में जो डिविडेंड दिया था उन्होंने नौ रुपये पाँच पैसे पचास पैसे दिया था जून में और अक्टूबर में बारह रुपये, तो इक्कीस पॉइंट पाँच जो कि पिछले साल से फिर कम था। तो लगातार डिविडेंड कम करती जा रही है Infosys. ये एक है चीज जो कि कर रही है Infosys. क्या पता इस साल ज्यादा देगी कि कम देगी, मोस्ट प्रोबेबली ज्यादा देना चाहिए क्योंकि प्रॉफिट ज्यादा हो रहा है इस साल, मेरे अकॉर्डिंग, इन माई ओपिनियन यही होना चाहिए। इसके अलावा एक अच्छी चीज करी है Infosys ने, वो क्या किया है कि बोनस शेयर्स दिए हैं। बोनस में काफी ध्यान दिया है Infosys ने पिछले कुछ पांच छह साल में। तो हम देख लेते हैं लास्ट छह ईयर में 2015 में वन टू वन बोनस दिया था, 2018 में फिर दिया था वन टू वन और 2014 में दिया था उससे पहले। तो इस साल क्या हुआ है कि बोनस मिल सकता है, मतलब हर तीन साल पे बोनस दे रही है कंपनी अभी तक, पर यह हो सकता है कि इस साल ना देके अगले साल दे दें वो। 21-22 में ये पक्का है कि बोनस देगी ये कंपनी, आपको बोनस शेयर पक्का मिलेगा आपको, तो इसलिए इस शेयर को बेचना मत। बट एक चीज हो सकती है कि बोनस की जो वो है, क्या कहते हैं, आपकी क्वांटिटी चेंज हो सकती है, वन रेशियो टू में मिल सकता है आपको या वन रेशियो थ्री में मिल सकता है, क्योंकि वन रेशियो वन में मिलना बहुत मुश्किल है अब, क्योंकि कोई भी कंपनी नहीं दे रही है वन रेशियो वन में, इनमें से IT company जो जो बड़ी बड़ी है। तो मुझे लगता है कि वन रेशियो टू या वन रेशियो थ्री में मिल सकता है आपको बोनस इस साल या नेक्स्ट ईयर। तो आपको ये शेयर बेचने नहीं है, मतलब मैं मान के चल रहा हूं कि आप लोग शेयर नहीं बेचेंगे क्योंकि आपको बोनस शेयर भी चाहिए। मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया है कि कैसे विप्रो ने के शेयर ने 40 साल में किसी को दस हजार रुपए से एक हजार करोड़ का मालिक बना दिया था, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। तो आप इस शेयर को एटलीस्ट दो साल तक होल्ड करके रखिए।
एटलीस्ट दो साल तक। मेरा ओपिनियन ये होगा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करें। मेरी एक और वीडियो है जिसमें आपको पता चलेगा कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में आपको टैक्स भी नहीं भरना पड़ता है एक लाख रुपए तक। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करते हो एक साल से छोटा तो आपको पंद्रह परसेंट से बीस परसेंट तक टैक्स भी भरना पड़ता है। तो ये भी ध्यान रखिएगा जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं इन शेयर्स में। तो मेरा एक साल का जो शॉर्ट टर्म का Target है अभी के लिए, थोड़े टाइम के लिए, वो चौदह सौ रुपये है। लॉन्ग टर्म का जो मेरा Target है दो साल का, वो होगा आपका दो हज़ार रुपये ईजिली। और साथ में अगर आपको बोनस शेयर और मिल जाता है तो उस पर सोने पे सुहागा वाली बात हो जाएगी। तो गाइज अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you, thank you very much.